नमस्कार दोस्तों, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टेप लिया गया है Competition Commission of India CCI। आपको पता है इसकी जिम्मेदारी होती है कि देश के अंदर जो भी बिजनेसेस हैं, सेक्टर्स हैं, उसके अंदर कंपटीशन बना रहे, वहां पर मोनोपोली ना हो। यहां पर जो कंपनीज हैं वो ऐसा ना करें कि कंज्यूमर तक जो बेस्ट प्राइस मिलना चाहिए वो नहीं पहुंच रहा है। तो बेसिकली यहां पर क्या हुआ है कि Maruti Suzuki के ऊपर, जो एक सबसे बड़ी ऑटोमोबाइल कंपनी है भारत के अंदर, 200 करोड़ का फाइन लगाया गया। ये आप देख सकते हो, CCI imposes 200 crore penalty on Maruti Suzuki over dealer discount policy. और इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि काफी इंटरेस्टिंग ये पूरा टॉपिक है, क्योंकि Maruti Suzuki अपने डीलर्स को, मतलब कि आपको पता है जब भी आप कार वगैरह खरीदने जाते हो तो डीलर के माध्यम से लेते हो, आप directly Maruti Suzuki manufacturing plant से थोड़ी लेते हो। तो जो डीलर्स हैं उनके ऊपर कुछ पॉलिसी इंपोज कर रहा था Maruti Suzuki, और इसी को देखते हुए यहां पर Maruti Suzuki के ऊपर 200 करोड़ का फाइन लगाया गया है। तो मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि पूरा मामला है क्या, क्यों यहां पर इसको एंटी कंपटीशन माना गया है सीसीआई के द्वारा। काफी इंटरेस्टिंग है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है, वहां पर जाकर आप जितने भी कोर्सेज हैं हमारे बहुत ही अफोर्डेबल रेट्स पे अवेल कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम देखेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि सीसीआई के द्वारा यहां पर Maruti Suzuki इंडिया लिमिटेड जो कंपनी है ना, इसका फुल नेम है एमएसआईएल, जो कि भारत की लार्जेस्ट कार मेकर है, इनके ऊपर 200 करोड़ का फाइन लगाया। क्यों लगाया? क्योंकि यहां पर Maruti Suzuki ने एक पॉलिसी इंपोज किया हुआ था अपने डीलर्स के ऊपर, अपने डीलर्स के ऊपर, अपने एम्प्लॉयज के ऊपर कि आप एडिशनल डिस्काउंट नहीं दोगे कस्टमर्स को। जी हां, Maruti Suzuki ने कुछ इस प्रकार का पॉलिसी लाया था कि आप एडिशनल डिस्काउंट नहीं दोगे। तो अब यहां पर क्वेश्चन ये आएगा आपके मन में कि ये एग्जैक्टली पॉलिसी है क्या, मतलब ऐसा Maruti Suzuki क्यों कर सकता है? मतलब Maruti Suzuki का मेन काम तो यही है ना कि अपने डीलर्स को कार बेचे और फिर जो डीलर है उसकी जो मर्जी, वो जो, जो भी डिस्काउंट देना चाहता है दे दे। लेकिन यहां पर Maruti Suzuki डीलर को कह रहा है कि नहीं, आप डिस्काउंट ही नहीं दे सकते। तो बेसिकली यहां पर क्या हुआ कि जो Maruti Suzuki इंडिया लिमिटेड है, जो कंपनी है, वो डीलर्स के साथ एक एग्रीमेंट में आ रहा था। उसके जितने भी डीलर्स हैं ना, I hope कि आप समझ रहे होंगे। सपोज मानेस, मानेसर के अंदर प्लांट है Maruti Suzuki, वहां पर जो भी कार है मैन्युफैक्चर हो रहा है, बन रहे हैं, और वो कार कहां जाता है? पूरे देश भर में अलग अलग डीलर्स के पास जाता है, जो Maruti Suzuki के डीलर्स हैं, और आप डीलर के पास जाते हो, वो कार को खरीद लेते हो, सिंपल। तो यहां पर जो डीलर्स हैं और जो Maruti Suzuki कंपनी है, उन दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट टाइप का हो रहा था, और Maruti Suzuki ने उस एग्रीमेंट में यह बोला सभी डीलर्स को कि आप मैक्सिमम एक पर्टिकुलर डिस्काउंट कस्टमर को दे सकते हो। मतलब एक कार के ऊपर सपोज मारुति ने बोल दिया कि आप पचास हजार का डिस्काउंट दे सकते हो, उसके ऊपर आप डिस्काउंट नहीं दे सकते, और अगर आप ऐसा करोगे तो हम आपके ऊपर काफी सारी पेनल्टीज लगा देंगे। ऐसा इस तरह का कुछ मारुति कर रहा था। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि मारुति को कैसे पता चलेगा कि यहां पर जो डीलर है वो एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे रहा है? कोई ऐसा तो नहीं कि कस्टमर से जाके पूछेगा। बेसिकली मारुति ने क्या किया, एक मिस्ट्री टाइप का शॉपिंग एजेंसी बना लिया। मतलब अपने ही कुछ मेंबर्स को भेज, भेजा करता होगा अलग अलग डीलर्स के पास और उनसे डिस्काउंट करवाने की कोशिश करता होगा। और वहां पर जब पता चलता होगा कि हाँ देखो ये ज्यादा डिस्काउंट देने को रेडी है जितना हमने कहा था एग्रीमेंट के हिसाब से, उसके बाद भी यहाँ पर डिस्काउंट दे रहा है, तब Maruti Suzuki पता लगा लेता था कि देखो ये जो डीलर है चेन्नई के अंदर ये एक डीलर बैठा हुआ है, दिल्ली के अंदर ये डीलर बैठा हुआ है जो ज्यादा डिस्काउंट दे रहा है, हमने उसको कहा था कि इससे ज्यादा डिस्काउंट नहीं देना है, तो उसके ऊपर फिर वो क्या करता था कि पेनल्टी लगा देता था वो डीलर के ऊपर, सिर्फ डीलर के ऊपर नहीं, उस डीलरशिप के अंदर जो भी सेल्स एग्जीक्यूटिव है, जो मैनेजर है, टीम लीडर है, जो भी लोग उसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं उनके ऊपर भी पेनल्टी लगाता था। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक केस बताता हूं। यहां पर मारुति को पता लग गया कि एक डीलर है जिसने 1850 रुपीस का एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया है अलग अलग एसेसरीज के ऊपर, और इसी की वजह से उसके सेल्स एग्जीक्यूटिव के ऊपर 5000 का फाइन लगाया गया, वो जो डीलरशिप था उसके ऊपर 50,000 का फाइन लगा दिया गया। इसके अलावा यहां पर तिरुवनंतपुरम बेस्ड एक डीलरशिप है, उसके ऊपर 1 लाख का फाइन लगाया गया मारुति कंपनी के द्वारा, क्योंकि उसने 4500 का एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे दिया था। इनफैक्ट यहां पर Maruti Suzuki ने एक ईमेल किया था अपने सभी डीलर्स के साथ और यह कहा था कि अगर आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट दोगे कस्टमर्स को तो हर ऑफेंस पर हम आपका जो पेनल्टी है वो बढ़ाते जाएंगे। पहले ऑफेंस के ऊपर 50,000 का पेनल्टी, दूसरे ऑफेंस के ऊपर 1 लाख, फिर 2 लाख, इस तरह से पेनल्टी बढ़ता जाएगा। So you can just imagine कि ये एग्जैक्टली चल क्या रहा है। और ये सारी चीजें ईमेल का जो पता लगाया गया सीसीआई के द्वारा उसमें पता लग गई। और यहां पर यह भी ईमेल के अंदर लिखा हुआ था मारुति के द्वारा कि अगर कोई सेल्स एग्जीक्यूटिव है वो डिस्काउंट बार बार दे रहा है, मतलब दूसरी बार पकड़ा गया, तो उसको हटा दो, उसको ब्लैकलिस्ट कर दो, उसको जॉब से ही हटा दो। इस तरह की चीजें की गई। तो यहां पर सीसीआई ने पूरा इन्वेस्टिगेशन किया, ईमेल का एक्सचेंजेस वगैरह को पूरा देखा और तब पता चला सीसीआई को कि देखिए मारुति जो है वो अपने डीलर्स के ऊपर, अपने सेल्स एग्जीक्यूटिव के ऊपर इस तरह के प्रोविजंस को इंपोज करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन आपके मन में अब ये क्वेश्चन होना चाहिए डेफिनेटली कि देखो ये पूरा मामला तो कंपनीज के बीच में है ना, मतलब मारुति और, और जो आपका डीलरशिप है, ठीक है, इन दोनों के बीच में है, ये एंटी कॉम्पिटिटिव कैसे हो जाएगा? देखिए एंटी कॉम्पिटिटिव इसलिए है क्योंकि डिस्काउंट कंट्रोल मैकेनिज्म अप्लाई किया जा रहा है मारुति के द्वारा। कहने का मतलब है कि मारुति जानबूझकर जो डिस्काउंट कस्टमर को मिल सकता था, आप, आप जा रहे हो किसी डीलर के पास और आप कह रहे हो कि हमें 5000 और डिस्काउंट दे दो इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट पर, लेकिन डीलर वो दे नहीं पा रहा है। डीलर चाहे तो दे सकता है, वो उसका मन कर रहा है कि डीलर दे दे, क्योंकि आपके सिटी के अंदर, आपके एरिया में सपोज 5 डीलर हैं जहां से आप Maruti Suzuki की कार खरीद सकते हो, तो हो सकता है यहां पर कंपटीशन उसी को कहते हैं ना कि अगर 5 हैं तो आप जहां पर बेस्ट प्राइस मिल रहा है वहीं पर जाओ, लेकिन आपको नहीं कहीं पर मिल पा रहा है यहां पर डिस्काउंट, क्योंकि मारुति ने मारुति ऊपर बैठा हुआ है, कह रहा है कि नहीं हम उसको होने ही नहीं देंगे। तो चाहे वो डिस्काउंट की वजह से इंटर ब्रांड हो या फिर इंट्रा ब्रांड हो, अगर इसकी वजह से कंज्यूमर्स का फायदा रुकता है तो उसको एंटी कॉम्पिटिटिव माना जाएगा। और इसी की वजह से Competition Commission of India को लगा कि देश की सबसे बड़ी मैन्युफैक्चरर, कार मैन्युफैक्चरर अगर ऐसा करेगी तो ये सिर्फ कंज्यूमर को, सिर्फ मारुति के ऊपर लॉस नहीं है, ये दूसरे गाड़ियों के ऊपर जो लोग परचेस कर रहे हैं उसके ऊपर भी लॉस। मैं आपको बताता हूं कैसे, क्योंकि अगर मारुति अपना प्राइस कम नहीं कर रहा है तो जाहिर सी बात है जो दूसरी कंपनी है, चाहे महिंद्रा हो, होंडा हो, कोई भी दूसरी कंपनी है, वो भी, उसको भी लगेगा ना कि जब मारुति कम नहीं कर रहा है तो हम भी अपना प्राइस क्यों कम करें। तो इसकी वजह से ओवरऑल जो कंज्यूमर को बेस्ट फायदा मिलना चाहिए था वो पूरे ऑटोमोबाइल सेक्टर में नहीं मिल पा रहा था, और इसी की वजह से उसके ऊपर 200 करोड़ का फाइन लगाया गया। आई होप कि this thing is very clear to you. अब क्वेश्चन आता है कि मारुति का स्टैंड क्या है, मारुति क्या बोल रहा है। देखिए मारुति का कहना है, देखिए हम कोई भी एज सच एग्रीमेंट में नहीं गए हैं, हमने एग्रीमेंट के अंदर कहीं पर भी ये नहीं लिखा है कि आप डिस्काउंट को रिस्ट्रिक्ट करो, ऐसा करो। हम बेसिकली चाहते थे कि जो डीलर्स हैं उसके बीच में उतना ज़्यादा मतभेद ना हो जाए, क्योंकि एक डीलर ज़्यादा डिस्काउंट दे दे रहा था तो लोग उसके पास गाड़ी खरीदने चले जा रहे हैं, दूसरा डीलर अगर ज़्यादा डिस्काउंट दे रहा है उसके पास चले जा रहे हैं। तो ऐसा ना हो, उसी के प्रकार से एक प्रकार से एजुकेटर की तरह हमने काम किया है। यहाँ पर हम कोई इंपोज नहीं कर रहे हैं, ऐसा मारुति कह रहा है। लेकिन Competition Commission of India का कहना था कि नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है कि आप एक फॉर्मल एग्रीमेंट में ही आओ। जो सिचुएशंस थी यहाँ पर मार्केट के अंदर, जिस तरह से ईमेल वगैरह में चीजें हमें दिखी हैं, इससे साफ दिखता है कि ये एंटी कंपटीशन है। तो फाइनली मारुति ने कहा है कि देखिए हम इस ऑर्डर को देख रहे हैं, एग्जामिन कर रहे हैं, और जो भी कानून के अंदर अप्रोप्रिएट एक्शन होगा वो लेंगे। हमने अभी तक कंज्यूमर्स के बेस्ट इंटरेस्ट में काम किया है और फ्यूचर में करते रहेंगे। जी ये नॉर्मल प्रक्रिया है, जाहिर सी बात है कोई भी कंपनी यही बोलेगी। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए Competition Commission of India से रिलेटेड है, इसको ध्यान से पढ़ना, स्पेशली दूसरा वाला। क्या बता सकते हो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है यहाँ पर? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो simply you have to download our app और वहां पर जाकर आप सभी कोर्सेज अवेल कर पाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.